Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाए जा रहे हैं paneer की भुर्जी। अगर आपके पास बहुत ही कम टाइम हो तो आप इसे सात से आठ मिनट में जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसकी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दे और bell icon पे भी क्लिक करें। चलिए देख लेते हैं ये paneer की भुर्जी कैसे बनाया। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ली हैं। मैंने लिया है 250 ग्राम paneer जिसको मैंने हाथों से क्रम्बल कर लिया है, दो मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए प्याज और एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ टमाटर। इसमें हमें बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज और टमाटर यूज़ करना है। या तो आप इसे चॉपर से चॉप कर लें या फिर चाकू से बारीक काट लें। अब हमने एक कढ़ाई ली है जिसमें हमें तेल डालना है और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तेल गर्म हो चुका है तो हमें इसमें डालना है आधा टीस्पून जीरा, थोड़े से बारीक कटे हुए लहसुन। आप इसमें कटे हुए लहसुन ज़रूर डालें क्योंकि इससे अच्छा फ्लेवर आता है। और अब हम इसमें डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा पकने देंगे और फिर इसमें डाल देंगे ये चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे दो मिनट तक फ्राई करना है। इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस लाइट ब्राउन कलर होने तक पकाना है। आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें डालना है टमाटर। ये चॉप किया हुआ टमाटर मैंने इसमें डाल दिया है। इसे भी हम थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। हमें टमाटर को ज़्यादा गलने नहीं देना है और इसे सॉफ्ट होने तक पकाएं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मसालों में मैंने यूज़ किया है आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर। इन्हें हम प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे इसका कलर अच्छा आएगा। इसे भी थोड़ी देर तक मिला लें और फिर इसमें डालें ये क्रम्बल किया हुआ paneer. इसमें आप paneer ग्रेट करके भी यूज़ कर सकते हैं। paneer को हम इसमें मिक्स कर देंगे और हमें इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसमें paneer ग्रेट या क्रम्बल करके यूज़ करें। paneer के हमें पीसेस नहीं करना है। paneer को इसमें भूनते समय हमें फ्लेम लो रखना है। इसमें हमें पानी यूज़ नहीं करना है। मसालों के भून जाने के बाद हमें इसमें डालना है एक टीस्पून या स्वाद अनुसार नमक। इसमें ज़्यादा नमक ना डालें क्योंकि हम इसमें पानी नहीं डाल रहे हैं और ये ज़्यादा ही सॉल्टी हो जाएगा। अब हमें इसमें डालना है आधा टीस्पून गरम masala. इसे हम मिक्स कर लेंगे। गरम masala हम लास्ट में डालते हैं क्योंकि उससे अच्छी खुशबू आती है। अब हमें इसे ढककर दो मिनट तक लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देना है। दो मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे। हमारी paneer की भुर्जी बनकर रेडी है। अब इसको और भी कलरफुल बनाने के लिए मैंने इसमें यूज़ किया है थोड़े से चॉप किए हुए धनिए के पत्ते। धनिया के पत्ते आप इसमें अभी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जब सर्व कर रहे हो तब गार्निशिंग ऐसा भी यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है हमारी ये paneer की भुर्जी। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इन्हें सर्विंग के लिए निकाल लेंगे। अब आप इसे घर पर बनाकर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो Like Share एंड Subscribe करें और bell icon पर भी क्लिक करें। अगली बार मैं एक और रेसिपी के साथ मिलूंगी, तब तक के लिए बाय एंड thank you.